Hello friends, welcome to my channel back to the basics. दोस्तों अभी हम लोग Economy रिलेटेड MCQ सॉल्व कर रहे हैं और अभी हमारा चल रहा है टॉपिक एग्रीकल्चर। आपको तो पता ही है कि हमारा लक्ष्य है UPSC एग्जाम को क्रैक करना बिना किसी डर के, लेकिन डर भगाने का एक ही रास्ता है, मेहनत। और इसी मेहनत को चलिए कंटिन्यू करते हैं। Economy से रिलेटेड MCQ सॉल्व कर रहे हैं हम लोग। एग्रीकल्चर का ये पार्ट थ्री वीडियो है। दो वीडियोज ऑलरेडी आ चुके हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहला आपका काम ये है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि जो भी वीडियोज आता है, आपका कोई भी वीडियो आता है related to your exam, specially UPSC, तो वो आपको डायरेक्ट मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। थोड़ा सा शायद नॉइज आ सकता है आज, क्योंकि आज पूजा का माहौल है, तो उसके लिए आप लोग मुझे क्षमा करेंगे। आइए क्वेश्चन 43 है, which of the following statements is are incorrect about decentralized procurement scheme? तो डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट मैंने आपको क्या बताया था, जनरली शुरू से ये चलता रहा है कि एफसीआई सेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट करता है, यानी पंजाब से गेहूं खरीदेगा, ठीक है, और उसको वो जहां पर भी स्टोरेज उसका होगा वहां पर जा करके स्टोर करेगा, वापस फिर पंजाब को वो भेजेगा उसके फेयर प्राइस शॉप्स में, फेयर प्राइस शॉप्स में। तो इसमें क्या होता था, बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंसी आ जाती थी। मान लीजिए पंजाब में ही डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो पंजाब का अगर स्टेट को ही बोल दिया जाए कि तुम ही खरीद लो, खरीद लो, स्टोर कर लो और डिस्ट्रीब्यूट कर दो, और इस पूरे प्रोसेस में जो पैसा आता है वो पैसा हम आपको दे देंगे, ठीक है। तो ये डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट स्कीम फिर बाद में स्टार्ट हुआ। तो देखिए, under this scheme the designated states procure, store and also issue food grains under the targeted public distribution system. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, the difference between the procurement cost of the states and the central issue price is passed on to the states by the government of India as a subsidy. Second statement को समझने से पहले पहला स्टेटमेंट तो चलिए सही है, ये इनकरेक्ट पूछ रहा है। देखिए, एक हुआ प्रोक्योरमेंट कॉस्ट कि जितने में खरीदा गया उसको बोला जाएगा प्रोक्योरमेंट कॉस्ट, लेकिन इसके बाद इसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, स्टोरेज कॉस्ट सबको जोड़ दिया जाएगा, तो ये आएगा आपके फूड ग्रेन का इकोनॉमिक कॉस्ट। ये हो गया इकोनॉमिक कॉस्ट। तो जनरली ये इकोनॉमिक कॉस्ट किसको लग, लगता है? एफसीआई को लगता है। और एफसीआई फिर ए, स्टेट्स को जब इशू करती है ग्रेन, तो स्टेट से वो लेती है central issue price, central issue price वो स्टेट से लेती है, और इकोनॉमिक कॉस्ट उसको एफसीआई को लगता है। मतलब एफसीआई को कितना खर्च हुआ, तो एफसीआई को लगा इकोनॉमिक कॉस्ट के बराबर खर्च लगा, और स्टेट से एफसीआई ने कितना पैसा लिया, सेंट्रल इशू प्राइस लिया, ठीक है। मेरी बात समझ गया? तो अब यहाँ पर क्या बोला डिफरेंस, ये जब एफसीआई प्रोक्योर करेगी तब, लेकिन अगर स्टेट भी प्रोक्योर करेगा तो ये इकोनॉमिक कॉस्ट और माइनस ये सेंट्रल इशू प्राइस, ये पैसा ही सेंट्रल क्या करेगी, इसको देगी, स्टेट को देगी। अभी ये इकोनॉमिक कॉस्ट किसको खर्च हुआ है, स्टेट को खर्च हुआ है ना, लेकिन ये खर्च किसको करना था, ये खर्च करना था एफसीआई को, लेकिन ये इकोनॉमिक कॉस्ट खर्च हुआ है स्टेट का। तो यहाँ क्या बोला, the difference between procurement cost, procurement cost नहीं दोस्तों, प्रोक्योरमेंट कॉस्ट बहुत कम होता है, प्रोक्योरमेंट कॉस्ट नहीं, इकोनॉमिक कॉस्ट और सेंट्रल इशू प्राइस का जो डिफरेंस है वो सेंट्रल, वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी इसको, स्टेट को। तो दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, ये याद रखिएगा। प्रोक्योरमेंट कॉस्ट अलग चीज़ है, उसके अलावा एक और कॉस्ट है जिसको कहा जाता है इकोनॉमिक कॉस्ट, ठीक है, ये बात हमेशा याद रखिएगा। तो सेकेंड स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है, तो राइट आंसर क्या हो गया, थर्टी फोर्टी थ्री का option number B two only. आइए फोर्टी फोर क्वेश्चन देखेंगे। Consider the following statements with reference to negotiable warehouse receipt system. तो नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिप्ट सिस्टम के बारे में बोल रहा है कि it was launch by ministry of agriculture and farmers welfare. ये गलत है दोस्तों, इसको लॉन्च किया गया था ministry of consumer affairs, consumer affairs food food and public distribution के द्वारा। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिप्ट सिस्टम ये लॉन्च किया गया था ministry of consumer affairs food and public distribution के द्वारा। दूसरा देखिए, these receipts are issued directly by the food corporation of India to the farmers. ऐसा नहीं है। देखिए जो वेयर हाउसेस रजिस्टर्ड रहते हैं ना, रजिस्टर्ड वेयर हाउसेस रहते हैं, ये वेयर हाउस हो गया, किसान गया अपना फूड, फूड जब उसका उगाया है, हार्वेस्ट किया, उस टाइम उसको प्राइस नहीं मिल रहा मार्केट में, प्राइस बहुत कम मिल रहा है। तो ये क्या करेगा, जा करके इसको पर्टिकुलर वेयर हाउस में, रजिस्टर्ड वेयर हाउस में वो क्या करेगा, अपना फूड ग्रेन यहाँ पर जमा करा लेगा और यहाँ से ले लेगा रिसिप्ट। इसको बोलेंगे नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिप्ट। और इस रिसिप्ट को बैंक को जा दे, दे करके बैंक से ले लेगा लोन, ठीक है, यही स्कीम है। तो ये इसमें एफसीआई फार्मर्स को ये रिसिप्ट इशू नहीं करेगी, ये जो रजिस्टर्ड वेयर हाउसेस हैं वही इसको इशू करेंगे। तो सेकेंड स्टेटमेंट आप कराओगे। थर्ड देखिए, farmers can seek loans for banks against the warehouse receipts issue to them against their storage. ये बिल्कुल सही है। ये स्टोरेज उनका एक तरीके से क्या काम कर रहा है, मॉर्गेज, मॉर्गेज की तरह काम कर रहा है कि भाई इसका सामान तो पड़ा ही हुआ है ना, उसके बदले में ये हमसे लोन ले रहा है, तो फिर आसान हो जाता है लोन लेना। तो थर्ड स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। 44 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C three only.
आइए दोस्तों 45 क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following statements regarding Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi is are correct. ठीक है, तो बोल रहा है it is a centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme ये होता है जिसमें कि सेंटर कुछ पैसा देती है और स्टेट कुछ पैसा देती है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जो पीएम किसान है इसमें कि पूरा का पूरा पैसा सेंटर ही देती है, स्टेट कुछ नहीं देती है। ठीक है, तो स्टेट कुछ भी नहीं देती है, तो इसीलिए इसको क्या बोला जाएगा, central sector scheme, central sector scheme. ठीक है, क्योंकि it is hundred percent funded by the centre, hence it is a central sector scheme. तो पहला गलत है। दूसरा देखिए, under the scheme centre transfers an amount of six thousand rupees per year in three equal instalments. यही होता है, आपको पता ही होगा। पीएम किसान स्कीम बहुत पॉपुलर स्कीम है, इसके बारे में आपको पता होना ही चाहिए। ठीक है, तो छः हज़ार रुपये दो हज़ार दो हज़ार करके तीन बार में सेंट्रल गवर्नमेंट किसानों के अकाउंट्स में सीधा भेज देती है। ठीक है, तो दूसरा बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए, the entire responsibility of identification of beneficiary farmer families rests with the state UT governments. हाँ, ये बात बिल्कुल सही है कि किसानों को आइडेंटिफाई करने का काम, ठीक है, उनके अकाउंट वगैरह को लिंक करने का काम, ठीक है, ये सारा काम किसका है, स्टेट गवर्नमेंट का या यूटी गवर्नमेंट का है। ठीक है, तो थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल आपका करेक्ट है। राइट आंसर क्या हो जाएगा 45 का option number C, two and three only. PM Kisan, Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi. आइए 46 क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following statements is are correct about the essential commodities act. Essential commodities act का देखिए स्कीम समझ लीजिए क्या है। इसके अंतर्गत कोई सामान का प्राइस अगर मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, दूसरी बात क्या कि वो सामान बहुत ज़रूरी है लोगों के लिए, ठीक है, वो फूड वगैरह भी हो सकता है, इवन फार्मास्यूटिकल्स भी हो सकता है, ड्रग्स वगैरह भी हो सकता है, दवाइयाँ भी हो सकती है, या फिर कोई और सामान भी हो सकता है। ठीक है, कौन सा सामान होगा एसेंशियल कमोडिटीज में, इसके नोटिफिकेशन में, नोटिफिकेशन में गवर्नमेंट के द्वारा जिस भी सामान को डाल दिया जाए वही हो गया एसेंशियल कमोडिटीज। ऐसा कोई डेफिनेशन वगैरह इसका नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो there is no specific definition of essential commodities in the essential commodities act 1955। ये बिल्कुल सही बात है, कोई डेफिनेशन नहीं है कि फूड कमोडिटी होगा या क्या होगा। नोटिफिकेशन में जिसका भी डाल दिया जाए, ठीक है, वही जिस भी सामान को डाल दिया जाए वही एसेंशियल कमोडिटी माना जाएगा। फिर देखिए, the act aims to prevent hoarding and black marketing of food stuff. तो पहला सही है actually, there is no specific, हाँ मतलब नो, नो स्पेसिफिक लिख रहा है ना, तो yes there is no specific definition, तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, the act aims to prevent hoarding and black marketing of food stuff, बिल्कुल सही बात है। पहले लोग क्या, क्या करते थे, वो अपने गोदाम में प्याज पूरा मार्केट में जितना है खरीद खरीद के जमा करते गए। अब प्याज वो मार्केट में रिलीज ही नहीं कर रहे हैं, जिसके कारण ऑनियन का प्राइस जो है आर्टिफिशियल रूप से बढ़ जाता था। ऑनियन है लेकिन वो जो, अ, ट्रेडर्स हैं वो, वो अपनी बदमाशी से ऑनियंस को जमा करके रख लेते थे, ठीक है, जिसको काला बाजारी बोलते हैं।
तो ऑनियंस का प्राइस राइज हो जाता था। तो इसी के अगेंस्ट ये एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट लाया गया था। इधर ऐसे ही लगा दिया गया कि भाई ऑनियन जो है वो एसेंशियल कमोडिटी है और इसका पर्टिकुलर लिमिट से ज़्यादा आप होर्डिंग नहीं कर सकते हैं। तो फिर पुलिस क्या करती थी, सीधा मारती थी छापा, ठीक है, और देखिए कि इसके पास इससे ज़्यादा जमा है तो सीधे वो कैप्चर और मार्केट में उसको रिलीज कर दिया जाएगा, ठीक है, तो प्राइस तुरंत कम हो जाएगा। ठीक, तीसरा देखिए, this act was aimed at curbing inflation, ये भी सही बात है, ठीक है। तो 46 का राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों, option number D, all of the above. ये है आपका essential commodities act. 47 question देखेंगे, which of the following is are correct about the agricultural produce market committee, इस जिसको हम लोग मंडी बोलते हैं दोस्तों। यहाँ पर किसान जाकर के अपना सामान बेचते हैं, ठीक है। तो APMC are regulated by states, ये बिल्कुल सही बात स्टेटमेंट है। एपीएमसी किसके द्वारा रेगुलेट की जाती है, स्टेट्स के द्वारा रेगुलेट की जाती है। फिर देखिए, aim of APMC is to ensure farmers are safeguarded from exploitation by large retailers as well as ensuring the, the farm to retail price spread does not reach excessively high levels. मतलब कहने का अर्थ यह है कि एपीएमसी का दो ऑब्जेक्टिव है, एक तो ये कि फार्मर्स को जो है रिटेलर्स जो है फार्मर्स को ज़्यादा एक्सप्लॉइट ना कर सकें, दूसरा ये भी है कि फार्मर्स ही रिटेलर्स को ज़्यादा एक्सप्लॉइट ना कर सकें, ठीक है, फार्मर्स रिटेलर्स को ज़्यादा एक्सप्लॉइट ना कर सकें, यानी फार्मर को भी फेयर प्राइस मिल सके और रिटेलर को भी फेयर प्रॉफिट मिल सके, ठीक है। और ऐसा ना हो कि फार्मर बीस रुपए में सामान बेचा और रिटेल तक जाते जाते वो सौ रुपए का हो जाए, ये भी ना हो, ठीक है, यानी कंज्यूमर को भी एक्सेसिव प्राइस लेवल का सामना ना करना पड़े, तो यही इसका ऑब्जेक्टिव है। तो सेकेंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है आपका। 47 का राइट आंसर क्या है, option number C, both one and two. आइए 48 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following statements about National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India are incorrect? ठीक है, तो पहला देखिए कि one of the objectives of NAFED is to organise, promote and develop marketing and storage of agricultural and forest produce. देखिए इसका नाम अगर आप सही से पढ़ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यस यही इसका काम है, ठीक है। और ये कि, इस किसके लिए करता है, एग्री प्रोडक्ट्स के लिए भी करता है और फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए भी करता है। फॉरेस्ट प्रोड्यूस हो गया आपका जैसे हनी, तेंदू पत्ता, केंदू पत्ता, ठीक है, फिर आपका बैम्बू, ये सब हो गया आपका फॉरेस्ट प्रोडक्ट। तो यस, इन सभी के लिए नाफेड जो है उसको ऑर्गेनाइज, डेवलप, मार्केट करने का काम करता है। दूसरा देखिए, NAFED is registered under the multi state cooperative societies act. आप इसका नाम में देख लीजिए कि ये कोऑपरेटिव सोसाइटी है, ठीक है।
तो और चूंकि ये एक स्टेट में काम तो करता नहीं है, तो एक स्टेट से ज़्यादा स्टेट में काम करने वाला cooperative multi state cooperative societies act में रजिस्टर्ड होगा। तो यस, ये सही है। दूसरा तीसरा देखिए, NAFED is also one of the procurement agencies with the FCI। मैंने आपको बताया था कि कुछ कुछ चीज़ों के प्रोक्योरमेंट का काम नाफेड को दिया गया, जैसे ऑयल सीड्स का, ठीक है, या फिर पल्सेस का, कई बार राइस वीट का भी काम दे दिया जाता है, ठीक है। तो तीसरा आपका करेक्ट है। फिर नाफेड देखिए, NAFED is the nodal agency to implement price stabilization measures under the operation green. Operation green क्या है? टॉप, टोमेटो, ऑनियन और पोटैटो, इसका प्राइस अचानक से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था, तो ठीक है, इसके प्राइस को स्टेबलाइज करने के लिए ही ऑपरेशन ग्रीन लाया गया। हालांकि बाद में इस ऑपरेशन ग्रीन को टॉप से टोटल की तरफ चेंज कर दिया गया, यानी पहले ये सिर्फ तीन क्रॉप पर फोकस था, अब टोटल यानी सभी क्रॉप्स पर फोकस है। अभी भी टोटल का मतलब सभी क्रॉप्स नहीं है, इसमें कुछ बीस बाईस क्रॉप्स के आसपास हो गए हम, यानी अब बहुत सारे क्रॉप का कवरेज इसमें बढ़ा दिया गया है ऑपरेशन ग्रीन के अंदर। तो यस, और इसका जो नोडल एजेंसी है वो नाफेड ही है, तो fourth statement is actually correct. तो फोर्टी एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वन टू थ्री फोर सब करेक्ट है। अच्छा, इनकरेक्ट पूछ रहा है तो एक भी इनकरेक्ट नहीं है। Right answer is option number D. आइए फोर्टी नाइन क्वेश्चन देखेंगे। Identify the correct statements about mission for integrated development of horticulture. तो mission for integrated development of horticulture के बारे में देख लीजिए कि पहला बोल रहा है it is a central sector scheme for holistic growth of the horticulture sector. दोस्तों एक जगह मैं बहुत सारे स्कीम्स का वीडियो ले आऊँगा, ठीक है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा सेंट्रल, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और कौन सा centrally sponsor, central sector scheme है। तो ये बात मैं सब आपको बता दूं कि mission for integrated development of horticulture scheme जो है सेंट्रल सेक्टर स्कीम नहीं है, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी इसमें सेंटर और स्टेट दोनों को कुछ ना कुछ फंडिंग, फंड शेयर करना है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो आपका गलत है। दूसरा देख लीजिए, चमन जो है coordinated program on horticulture assessment and, and management using geo informatics was initiated under MIDH। देखिए आजकल होता क्या है कि एक सिंक के अंदर दूसरा स्कीम या इनिशिएटिव आते रहता है, तो चमन जो है वो याद रखेगा कि एम आई डी एच के अंदर में है, चमन जो है एम आई डी एच के अंदर में है, तो दूसरा करेक्ट है स्टेटमेंट। तीसरा देखेंगे, it also provides technical advice and administrative support to state governments, state horticultural missions for saffron mission. देखिए ये आपका हॉर्टिकल्चरल मिशन है तो स्टेट हॉर्टिकल्चरल मिशन को भी ये सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, हाँ करेगा। फिर देखिए सैफ्रॉन मिशन क्या हो गया आपका, जम्मू एंड कश्मीर में आपका होता है ना सैफ्रॉन, जिसको क्या बोलते हैं, जायफल बोलते हैं या फिर जाफरान बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी एक टाइप का हॉर्टिकल्चरल प्रोडक्ट है, तो उसके लिए भी ये काम करेगा, तो यस काम करेगा, ठीक है। तो फोर्टी नाइन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, टू एंड थ्री ओनली, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। बहुत सिंपल क्वेश्चन, लेकिन ये स्कीम्स का थोड़ा बहुत आपको जानना पड़ेगा।
आई क्वेश्चन 50 देखेंगे, which of the following statements are correct about Operation Green. Operation Green के बारे में देख लीजिए। It was launch by the Ministry of Agriculture, तो ये स्टेटमेंट गलत है दोस्तों। स-, हर एक स्कीम का आपको मिनिस्ट्री जानना है, तो ये लॉन्च किया गया था आपका Ministry of Food Processing Industries, Ministry of Food Processing Industries के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। दूसरा देखिए, Operation Green seeks to stabilise the supply of tomato, onion, potato to ensure availability of top crops throughout the country round the year without price volatility. तो ये बात बिल्कुल सही है कि ये इसी के लिए लाया गया था, टॉप के लिए ही लाया गया था। हालाँकि अब इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो टोटल की तरफ बढ़ा दिया गया है, यानी कि और भी इसमें क्रॉप्स ऐड कर दिए गए हैं। But second statement is actually correct. फिर देखिए, NAFED will be the nodal agency to implement price stabilisation measures under Operation Green. ये मैंने आपको ऊपर ही बताया कि ऑपरेशन ग्रीन के अंदर प्राइस स्टेबलाइजेशन मेजर को इम्प्लीमेंट करने के लिए नोडल एजेंसी कौन है, नाफेड है। ठीक है, एक चीज पहले नहीं पता थी, एक बार आप क्वेश्चन में देखें नहीं पता थी, वहां ब-, बता दिया, दूसरे बार उसी चीज को देखा, अब आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो नाफेड इधर nodal agency for Operation Green, इतना याद रख लीजिए। तो 50 का राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों, option number C, 2 and 3 only. Question 51 देखेंगे, which of the following are the features of the model agricultural produce and livestock market committee. तो जैसे एपीएमसी होता है उसी तरीके का ये भी है, लेकिन इसमें लाइव स्टॉक भी सेल होगा। ठीक है, ये भी मंडी है। तो agricultural produce and livestock market committee provides recognition, uh, of a state UT as a single market. ठीक है, तो स्टेट में, स्टेट को ये सिंगल मार्केट बनाने का ऑब्जेक्टिव रहता है, यानी कि स्टेट में ऐसा नहीं हो कि अलग-अलग एपीएमसी जो है वो अलग-अलग प्राइस, अ, प्राइस दे रहे हैं किसानों को, कोई ज़्यादा लुभाने की कोशिश कर रहा है, कहीं ज़्यादा जो है चार्जेज, चार्ज लिया जा रहा है पर्टिकुलर सर्विस से के लिए किसानों से, तो वो नहीं, पूरे के एक स्टेट को एक यूनिफॉर्म सिंगल मार्केट में कन्वर्ट करना, ये इसका स्कीम, ये इसका ऑब्जेक्टिव है। यस। दूसरा देखिए, to give freedom to, to the agriculturalist to sell their produce to the buyers and at the, at the place and time of their choice. तो ये एग्रीकल्चरलिस्ट और बायर, इन दोनों को ये फ्रीडम देना चाहता है, ठीक है, कि एग्रीकल्चरलिस्ट जब बेचना चाहे तब बेच सकता है, जहाँ बेचना चाहे वहाँ बेच सकता है। दूसरा काम, बायर जब चाहे तब खरीद सकता है और जहाँ चाहे वहाँ खरीद सकता है, यानी मतलब ये मंडी के बाहर भी खरीदना चाहे तो खरीद सकता है। तो ये इसको बेनिफिट देने के लिए ये स्कीम लाया गया, तो यस ये भी सही है। ये स्कीम ने एक्चुअली ये एक्ट है। तीसरा देखिए, centralisation of market committee and state UT marketing board to streamline their function. दोस्तों देखिए, कोई भी स्कीम में सेंट्रलाइजेशन जो है ये पर्पस नहीं हो सकता है, ठीक है। तो जस्ट रिमेंबर कि इसका ऑब्जेक्टिव है डिसेंट्रलाइजेशन, ना कि सेंट्रलाइजेशन, ठीक है।
Decentralisation and democratisation of APMC करना है, ठीक है। Decentralisation and democratisation of APMC is the target here, ना कि सेंट्रलाइजेशन। तो थर्ड स्टेटमेंट आपका गलत है। राइट आंसर क्या हो जाएगा 51 का option number A, 1 and 2 only. देखिए India is the largest, largest producer of which of the following crops. दोस्तों जितने भी मेजर क्रॉप्स है ना उसमें आपको लिख लेना है कि इंडिया इसमें फर्स्ट है या फिर इंडिया इसमें सेकंड है। अगर इंडिया सेकंड है तो फर्स्ट कौन है, ये आपको लिख करके 1 पेज का आप नोट्स बना लेंगे, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कॉफ़ी का समझ लिए कि कॉफ़ी इंडिया ना फर्स्ट है ना सेकंड है, कॉफ़ी में इंडिया में टॉप 10 में आता है और फर्स्ट है ब्राज़ील, ब्राज़ील है फर्स्ट कॉफ़ी में। दूसरा देखिए पल्सेस, पल्सेस के अंदर इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, 25% ऑफ प्रोड्यूस इंडिया प्रोड्यूस करता है। फिर देखिए लेकिन कंज्यूम करता है ग्लोबल का 27%, तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, लार्जेस्ट कंज्यूमर है, ठीक है। और इनफैक्ट लार्जेस्ट इंपोर्टर भी है, लार्जेस्ट इंपोर्टर भी है, largest producer, largest consumer and largest importer. लगभग 14% पूरे वर्ल्ड का पल्सेस इंपोर्ट वो इंडिया ही करता है। तो दूसरा स्टेटमेंट वैसे सही है कि हाँ पल्सेस के मामले में इंडिया सबसे आगे है। तीसरा देखिए कॉटन के मामले में भी इंडिया फर्स्ट है, कॉटन के मामले में भी इंडिया फर्स्ट है। फोर्थ देख लीजिए ऑयल पाम। ऑयल पाम देखिए दोस्तों, अगर आपको थोड़ा भी पता होगा तो आप ये जान रहे होंगे कि इंडोनेशिया एंड मलेशिया यहाँ सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है ऑयल पाम। इंडिया में तो 1% भी पूरे वर्ल्ड ग्लोबल प्रोडक्शन का 1% भी ऑयल पाम प्रोड्यूस नहीं होता। इसके लिए इंडिया भी स्कीम लेकर के आ रहा है, क्योंकि हम लोग को बहुत ज़्यादा ऑयल पाम, सनफ्लावर ऑयल ये सब इंपोर्ट करना पड़ता है, क्योंकि हम लोग सेल्फ सफिशिएंट, आत्मनिर्भर नहीं है दो चीज़ों के लिए, पल्सेस के लिए और ऑयल के लिए, ठीक है। तो यस ऑयल पाम के केस में हम लोग फर्स्ट नहीं है, 2 और 3 में हम लोग फर्स्ट हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B, 2 and 3 only. आइए 53 क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ फिशरीज सेक्टर के रिगार्डिंग इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। पहला देखिए, while inland fisheries are fully managed by state governments, marine fisheries are a responsibility of the central government. जो मरीन फिशरीज है, marine fisheries are a responsibility of central plus coastal state, central plus coastal state. कि कोस्टल स्टेट के कोऑपरेशन के बिना मरीन फिशरी कैसे मैनेज हो पाएगी, आप खुद सोच करके देखिए। इसीलिए marine fisheries are a responsibility of central government और प्लस कोस्टल स्टेट्स। तो पहला स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है दोस्तों। दूसरा देखिए, the government of India has extended the facility of Kisan credit, credit card to fisheries.
And animal husbandry farmers to help them meet their working capital needs. तो ये बात बिल्कुल सही है, पहले भी हम लोग बात कर चुके थे कि किसान क्रेडिट कार्ड्स का जो बेनिफिट है वो किसानों के अलावा जो फिश फार्मर्स वगैरह हैं उनको भी एक्सटेंड किया जा चुका है। तो सेकंड करेक्ट है, फर्स्ट इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट ही पूछ रहा है, right answer is option number A one only. ये बात आप ध्यान रखिएगा कि इंडिया फिश प्रोडक्शन के मामले में जो है लगभग third largest fish producing state है, ठीक है। एक्वाकल्चर के मामले में सेकेंड लार्जेस्ट है। और ये सब डेटा कोई आप जो है ना अपडेट कर लीजिएगा जो भी आपका इकोनॉमिक सर्वे आता है उससे। हालांकि इस साल इकोनॉमिक सर्वे प्रॉपर आया नहीं है, तो आप उसको देख लीजिएगा Current Affairs वाले मैगजीन से कि इंडिया का क्या स्टेटस है, क्योंकि थोड़ा-थोड़ा इस मामले में इंडिया का प्रोडक्शन बढ़ रहा है, तो हो सके थर्ड से कभी वो सेकेंड पे आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। खैर देखिए फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे, consider the following statements regarding e NAM, ठीक है। तो ई नाम क्या है दोस्तों, जितने एपीएमसी थे ना वो मंडी थे जिनकी मैं बात कर रहा था, ठीक है, उन एपीएमसी को कनेक्ट करने की बात कर रहा है ई नाम, ठीक है। Electronic national agriculture market, electronic national agriculture market यानी सारे एपीएमसी को इलेक्ट्रॉनिकली ये कनेक्ट कर देगा। किसान देखेंगे कि मुझे इस पर्टिकुलर मंडी में कम पैसा मिल रहा है, लेकिन ये थोड़ा सा दूर है मंडी, वहां पर ज़्यादा पैसा मिल रहा है। और ये पता कैसे चलेगा उसको, ये ई नाम ये एक ऐप है, इसका एक ऐप रहेगा, उसके थ्रू पता चल जाएगा। सोचेगा कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट उतना ज़्यादा नहीं है तो वहीं पर क्यों ना पहुंचा करके बेच दिया जाए, ठीक है। तो देखिए Food Corporation of India is the lead agency for implementing e NAM. याद रखिएगा कि ई नाम इंप्लीमेंट किया जा रहा है एस एफ ए सी के द्वारा, ठीक है, small farmers agri business consortium, small farmers agri business consortium. Remember this, अभी के अभी ई नाम किसके द्वारा इंप्लीमेंट किया जा रहा है, small farmers agri business consortium के द्वारा, ये सब के द्वारा नहीं, फूड कॉर्पोरेशन नहीं। तो पहला स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है दोस्तों। दूसरा देखिए, e NAM provide single window services for all agricultural produce market committee related services and information, ठीक है, ये तो मैंने आपको बताया कि हाँ ये काम तो करेगा ही, ठीक है। तो सेकेंड स्टेटमेंट आपका करेक्ट है दोस्तों। 54 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B two only. आइए 55 क्वेश्चन देखेंगे, about fertiliser subsidy in India which statements given below is are correct. तो फर्टिलाइजर सब्सिडी के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछ रहा है। Indian fertiliser industry is the second largest in the world in terms of production and largest in terms of consumption, ठीक है। तो थोड़ा पुराने डेटा के अनुसार इंडिया थर्ड लार्जेस्ट है प्रोड्यूसर, ठीक है, थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और, अ, आपका सेकेंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है दोस्तों।
India is the third largest producer and second largest consumer, second है कंज्यूमर में। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, बट अगेन चूंकि इन सभी में आपका प्रोडक्शन एंड ऑल इंप्रूव ही हो रहा है, तो you have to match it with the Current Affairs कि वहां पे कुछ चेंज ना आ गया हो स्टेटस में, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट, स्टेटमेंट फिलहाल गलत है। दूसरा देखिए, urea is the only fertilizer at present with pricing and distribution being controlled statutorily by the government. ये बात सही है। यूरिया का प्राइस कौन कंट्रोल करता है? गवर्नमेंट कंट्रोल करता है through an act, through an act, ठीक है। और उस प्राइस से ज़्यादा प्राइस पर कोई भी यूरिया को बेच नहीं सकता इंडिया में, ठीक है। और बाकी जो फर्टिलाइजर्स हैं उसमें ऐसा नहीं है, बाकी फर्टिलाइजर्स में गवर्नमेंट क्या देती है, न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी देती है, लेकिन एमआरपी फिक्स नहीं करती, एमआरपी फिक्स नहीं करती है, ठीक है। तो सेकेंड स्टेटमेंट आपका क्या है, करेक्ट है। 55 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B two only. आइए 56 क्वेश्चन देखेंगे। Consider the following statements regarding the soil health card scheme. तो सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स दिया हुआ है दोस्तों, और आपका करेक्ट स्टेटमेंट्स को आइडेंटिफाई करना है। पहला देखिए, the soil health card scheme is implemented by the central government in those states and union territories which have, which have approved it, ठीक है। तो पहली बात तो यह है कि इसके लिए कोई अप्रूवल की जरूरत नहीं है, ये सारे स्टेट्स और सारे ही यूटीज में इंप्लीमेंट की जाएगी, ठीक है। सारे ही है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही इंप्लीमेंट किया जाएगा, but in all the states and in all the UTs, क्योंकि देखिए स्टेट को कुछ पैसा देना नहीं है, स्टेट को कुछ काम करना नहीं है, तो उसका अप्रूवल का जरूरत ही नहीं है इसमें, ठीक है। दूसरा देखिए, it contains the status of soil with respect to 12 parameters in which the secondary nutrients are N, P and K. ये तो गलत है, सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स नहीं N P K, N P K primary nutrient है, सेकेंडरी न्यूट्रिएंट सल्फर है, फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट है zinc, boron, iron, manganese, copper, और फिर फिजिकल पैरामीटर्स भी हैं जिसमें इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, ऑर्गेनिक कार्बन और पीएच ये सब आता है, ठीक है। मैं ये इतना क्यों बता रहा हूँ कि ये पूरा का पूरा आपको याद करना है, नहीं याद है तो अभी कभी मैं आपको याद कराऊंगा। तो दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है। तीसरा देख लीजिए, under the soil health card scheme a farmer will get the soil health card once every three years, three years नहीं, हर दो साल में सॉइल हेल्थ कार्ड इशू होगा फार्मर को, ठीक है। हर दो साल में सॉइल हेल्थ कार्ड इशू होगा फार्मर्स को, ठीक है। तो तीसरा स्टेटमेंट भी आपका क्या है, गलत है, एक भी करेक्ट नहीं है। राइट आंसर हो गया option number D, none of the above.
तो याद कर लीजिए कि ये स्टेट के अप्रूवल से नहीं, हर स्टेट में इंप्लीमेंट किया जाएगा सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम। और इसको एकदम याद करिए, प्राइमरी न्यूट्रिएंट कौन कौन है? Nitrogen, phosphorus, potassium, N P K primary है, सेकेंडरी है sulphur, N P K primary, secondary sulphur. फिर मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में आ जाइए, zinc, boron, iron, manganese, copper, zinc, boron, iron, manganese, copper. फिर फिजिकल पैरामीटर में आ जाइए, pH, electrical conductivity and organic carbon. You have to have to have to remember this, ठीक है। अब बाकी ये दो साल में इश्यू होगा सॉइल हेल्थ कार्ड। 57 क्वेश्चन देखेंगे, about the horticulture sector in India, which of the following statements is are correct. Horticulture sector के बारे में क्या करेक्ट है ये पूछा जा रहा है आपसे। तो horticulture crops are characterised by high value crops, हाँ बिल्कुल, क्योंकि आप फल वगैरह लेने जाएं तो आपको पता है कि उसका प्राइस अच्छा खासा रहता है। Higher productivity per unit of area, ठीक ठाक प्रोडक्टिविटी भी होता है, and lower requirement of irrigation and input cost. एक बार पेड़ लगा दीजिए तो बहुत ज़्यादा मतलब आपको इरिगेशन करने की या फिर खाद वगैरह देने की जरूरत नहीं होती है। तो ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, India is the largest, largest producer of horticulture products in the world, ये गलत है। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है चाइना, सेकेंड लार्जेस्ट है इंडिया। हाँ, बहुत सारे पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स के लिए इंडिया भी फर्स्ट है, बट ओवरऑल इंडिया फर्स्ट नहीं है, ओवरऑल चाइना फर्स्ट है, ठीक है, और सेकेंड है इंडिया। तो दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है दोस्तों। अ, 57 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, one only. आपको तो ये लिख लेना है कि इंडिया फर्स्ट किस में किस में करता है, banana, mango, lime, lemon, papaya, okra, ठीक है, इन सब में इंडिया फर्स्ट करता है। ये आपको एकदम याद रखना, banana India first, mango India first, lime and lemon India first, papaya and okra India first, ठीक है, एंड ओवरऑल हॉर्टिकल्चर में इंडिया सेकंड है। 58 क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, consider the following statements about cotton production in India and identify the correct statements, ठीक है। कॉटन के बारे में स्टेटमेंट्स दिया गया है। पहला देखिए, cotton is a kharif crop and grows well in the black cotton soil of Deccan plateau. बिल्कुल सही बात है, कॉटन खरीफ क्रॉप तो है ही है, ठीक है। और यहाँ डेक्कन प्लेटू में आपको पता ही है कि वो जो ब्लैक रेगुर सॉइल होता है वहाँ पर खूब सारा कॉटन, वहाँ के विदर्भ, महाराष्ट्र के विदर्भ वगैरह के जो फार्मर्स हैं वो कॉटन उगाते हैं। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, India is the highest cotton producing country in the world, ये भी सही बात है। ये ऊपर में दो बार ये फैक्ट रिपीट हो चुका है कि yes, India is the highest cotton producing country in the world. In fact पूरे वर्ल्ड में जितना कॉटन प्रोड्यूसिंग एरिया है उसका 37% एरिया जो है वो इंडिया ही के अंदर है, ठीक है। तो दूसरा भी सही। तीसरा देखिए, the textile industry employs the highest number of people in the country after agriculture, ये भी बिल्कुल सही है। सबसे ज्यादा लोगों को कौन एम्प्लॉय करता है? एग्रीकल्चर एम्प्लॉय करता है। सेकंड नंबर पर कौन एम्प्लॉय करता है लोगों को सबसे ज्यादा? तो वो है टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी आपका करेक्ट है दोस्तों। 58 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, all of the above.
59 क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, which of the following statements regarding jute industry in India are correct. Jute के बारे में बोल रहा है कि India is the largest producer of jute, also largest in terms of acreage and trade. देखिए एक बात तो समझ लीजिए कि जूट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर जो है वो इंडिया है, ठीक है, और सेकेंड लार्जेस्ट कौन है? Bangladesh. Largest producer of jute कौन है? इंडिया है, ठीक है, और सेकेंड लार्जेस्ट कौन है? वो है बांग्लादेश, ठीक है। ज़्यादा एरिया कहाँ है जूट के अंदर? वो इंडिया में नहीं है, वो है बांग्लादेश के अंदर, ठीक है। और ज़्यादा ट्रेड कौन करता है जूट का? वो भी बांग्लादेश करता है। देखिए बांग्लादेश को बेनिफिट मिलता है दोस्तों लीस्ट डेवलप्ड कंट्री स्टेटस का, ठीक है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्री स्टेटस का बेनिफिट मिलता है बांग्लादेश को, ठीक है, इसलिए उसके जूट प्रोडक्ट्स जो है वो ट्रेड के केस में इंडिया के प्रोडक्ट से ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है, ठीक है, उनको सब्सिडी, उनको जो है, अ, कम, अ, टैरिफ लगता है, ठीक है, लेकिन इंडिया के जो जूट प्रोडक्ट्स हैं उसको थोड़ा ज़्यादा टैरिफ लगता है, ठीक है। दूसरी बात क्या है कि इंडिया का ज़्यादा से ज़्यादा जूट प्रोडक्ट इंडिया में कंज्यूम भी हो जाता है। अब बांग्लादेश के पास वो बात नहीं है, छोटी सी कंट्री है तो वो एक्सपोर्ट ज़्यादा कर देगी। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। क्यों गलत है कि इंडिया तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जूट का, बट सबसे ज़्यादा ट्रेड जूट का वो इंडिया नहीं करता है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है। दूसरा देखिए, it is mainly concentrated in eastern India because of the rich alluvial soil of Ganga Brahmaputra delta. तो ये बात बिल्कुल सही है कि ये किधर कंसंट्रेटेड है जूट, आपका वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, आंध्रा, इधर आपका ये कंसंट्रेटेड है, ठीक है। तो सेकेंड स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, राइट आंसर हो जाएगा option number B two only. साठ नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, about fair and remunerative price for sugar cane which of the following statements are correct. तो शुगर केन के एफआरपी के रिगार्डिंग आपका स्टेटमेंट पूछा जा रहा है। एफआरपी जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट बाकी बाईस क्रॉप्स के लिए एमएसपी जारी करती है, वैसी शुगर केन के लिए एफआरपी जारी करती है, ठीक है। और रिकमेंड कौन करता है? सीएसीपी, कमीशन ऑन, ठीक है, commission of for agricultural cost and prices, ठीक है। और फिर उसको अनाउंस कौन करती है? ये रिकमेंड की अनाउंस करेगा सीसीईए, ठीक है, cabinet committee of economic affairs under ministry of finance. चलिए ये सब जान लीजिए। पहला स्टेटमेंट अब देखिए कि it replaced the statutory minimum price of sugar cane in 2009 through amendment of the sugar cane control order, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है, पहले स्टैट्यूटरी मिनिमम प्राइस एक्ट के तहत इसका प्राइस रेगुलेट होता था, अब इसको एफआरपी दिया जाता है, पहला सही। दूसरा देख लीजिए, it is it is determined on the basis of recommendations given by the CACP. तो मैं तो बता ही दिया कि सीएसीपी के रिकमेंडेशन के बेसिस पर इसको अनाउंस किया जाता है, बिल्कुल सही। दूसरा देख, तीसरा देखिए, FRP is generally higher than the state state advisory price, ठीक है, ये तीसरा गलत है। देखिए एफआरपी क्या है कि सेंट्रल अनाउंस किया कि जो शुगर शुगर केन जो मिल है, शुगर मिल्स जो है, शुगर मिल्स किसानों को शुगर केन का कितना पैसा देंगे, ठीक है, ये हो गया एफआरपी। लेकिन स्टेट जो है वो किसानों का और थोड़ा भला करने के लिए क्या करती है, अपनी प्राइस जारी करती है, जिसको बोलते हैं स्टेट एडवाइज प्राइस। और स्टेट एडवाइज प्राइस जनरली ये एफआरपी से थोड़ा हाई रहता है, ताकि किसान अपने स्टेट के किसानों का थोड़ा और भला हो सके, ठीक है। तो ये एफआरपी जो है हायर नहीं होगा एसएपी से, एसएपी हायर होगा जनरली एफआरपी से। तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है। 60 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A 1 and 2 only. देखिए 61 देखिए, which of the following are characteristics of mixed economy. Mixed economy simple मतलब है public sector, private sector, government, सभी लोग इसमें मतलब रहेंगे। पहला देखिए, state and private sector both have economic roles, ये बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, private sector to play those roles where individual hands can work properly and state is prohibited from playing this role. ऐसा नहीं है, स्टेट प्रोहिबिटेड नहीं है, स्टेट और प्राइवेट सेक्टर दोनों ना रोल प्ले करेंगे, तो स्टेट प्रोहिबिटेड कैसे हो जाएगा। तीसरा देखिए, economic roles played by state and private sector remains fixed. Fixed, fixed भी नहीं है, ऐसा भी हो सकता है कि प्राइवेट सेक्टर का रोल को बढ़ाया भी जा सकता है और घटाया भी जा सकता है, ठीक है, तो रोल फिक्स नहीं है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट आपका गलत है। 61 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A 1 only. ये सब बहुत सिंपल क्वेश्चन है। 62 क्वेश्चन देख लीजिए, which of the following statements are correct about agri agriculture infrastructure fund. ठीक है, एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछ रहा है। तो देखिए, it is a central sector scheme, ये बिल्कुल सही बात है। जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, पहला करेक्ट है। दूसरा देखिए, the scheme shall provide a medium and long term debt financing facility for investment in viable projects for post harvest management infrastructure. देखिए, फार्मर है उसको तीन टाइप का फंड चाहिए, शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और long term. Generally short term fund का जुगाड़ हो जाता है उसका किसके थ्रू, किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के थ्रू, ठीक है। मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म जो फंड है उसका जुगाड़ कैसे होगा, तो वो इसके थ्रू होगा, एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के थ्रू होगा। तो दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल आपका करेक्ट है। तीसरा देखिए, credit guarantee coverage will be available under credit guarantee fund trust for micro small micro and small enterprises, ठीक है। तो ये देखिए, एक credit guarantee guarantee trust for micro and small enterprises ये गवर्नमेंट ने बनाया है, और इसमें गवर्नमेंट कुछ पैसा रखती है। पैसा रखती है इसलिए कि जनरली इन किसानों को, ठीक है, या एमएसएमईज को, फार्मर्स प्लस एमएसएमईज को बैंक लोन देगी तो वो लोन थोड़ा रिस्की लोन होगा, ठीक है, क्योंकि किसान से बहुत ज़्यादा मॉर्गेज वगैरह लिया नहीं गया है, तो वो लोन अगर डूब जाता है तो उस लोन का कुछ हिस्सा जो है इस ट्रस्ट से गवर्नमेंट बैंक को वापस दे देगी ताकि बैंक को पूरा पूरा लॉस ना हो, ठीक है। तो क्रेडिट गारंटी कवरेज इसी के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा, ये बिल्कुल सही है। तो 62 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा कि credit guarantee fund trust for micro and small enterprises MSMEs को तो देता ही है बैकअप, प्लस जो किसान है, छोटे किसान, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से जो लोन लेना चाहते हैं उनको भी ये गारंटी देता है। ठीक है, तो 62 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। देख लीजिए। सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। Which of the following statements about the National Mission on Edible Oils oil palm is are correct? मैंने आपको बताया था इंडिया ऑयल पाम बहुत कम प्रोड्यूस करता है, मेनली इंपोर्ट करता है, इसी के लिए ये स्कीम लाया गया है। ठीक है, तो ये स्कीम है कि it aims to augment the availability of edible oil in the country by harnessing area expansion, increasing crude palm oil production with the aim to reduce the import burden. तो बिल्कुल ये सही स्टेटमेंट है कि जो ऑयल पाम हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ता है उसके जगह हम लोग क्या करें कि ज़्यादा एरिया में ऑयल पाम को ये करें, कल्टीवेट करें। ठीक है, क्रूड पाम ऑयल का प्रोडक्शन को बढ़ाएँ। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल आपका सही। दूसरा देखिए, it provides price assurance to the oil palm, palm farmers on the lines of MSP. हाँ बिल्कुल सही बात है, प्राइस एश्योरेंस दीजिएगा तभी तो वो लोग ऑयल पाम उगाएँगे। दूसरा भी बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए, it provides special focus on states of Western Ghats due to its favourable climate factors for the, देखिए जो स्पेशल फोकस है याद रखिए, जो national mission on edible oils and oil palm के तहत स्पेशल फोकस है नॉर्थ ईस्ट स्टेट और प्लस अंडमान एंड निकोबार को। ठीक है, एकदम याद रख लीजिए यहीं से कि ये जो मिशन है national mission on edible oils and oil palm, special focus is given to north east and Andaman and Nicobar. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा 63 का A, 1 and 2 ओनली। आइए दोस्तों, अब ये एक लंबा सा पैसेज है, इसको पढ़िए, ये चूंकि लास्ट क्वेश्चन है, you have to answer this question. ठीक है, this commercial plant is equatorial in nature, equatorial plant है, नीड्स 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा temperature, moist and humid climate चाहिए, रेनफॉल दो हंड्रेड टू हंड्रेड सेंटीमीटर से अधिक चाहिए, grows well drained alluvial soil. The British established first plantation in India, 1902 में पहला प्लांटेशन लगाया था इसका, on the banks of river Periyar in Kerala, यानी केरला के आसपास इसको ज़्यादा उगाया जाता होगा। 100% एफ डी आई जो है अलाउ किया गया है इसके प्लांटेशन में। ठीक है, तो आप बताइए कि ये कोकोनट होगा, कॉफ़ी होगा, रबर होगा कि मस्टर्ड होगा। रीड इट वंस और ट्वाइस। ठीक है, it must be a passage from some NCERT. ठीक है, इसीलिए मैं आपको बोला था कि ये क्रॉप का से रिलेटेड ये इस टाइप का जो पैसेज है, ठीक है, एनसीईआरटी में दिया गया, उसको पढ़ना बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको याद भी नहीं रखना पड़ेगा दोस्तों, अगर आप उसको 2-3 बार पढ़ेंगे ना तो वो आपके एकदम माइंड में इंटरनलाइज हो जाएगा ये नॉलेज कि इसका कोई एक पॉइंट पकड़ के ही आप आंसर कर देंगे। ठीक है, तो accordingly you will give the right answer in the comment. ठीक है दोस्तों, इसी के साथ हमारा आज का सेशन कंप्लीट होता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जिनको भी अच्छा लगा है, मेरे से जुड़ना चाहते हैं, वो मेरे telegram channel C S C with Anand Mohan को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और UPSC aspirants के साथ इसको शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी तैयारी करते रहिए एकदम जम करके। चलिए बाय बाय।